जय श्री राम। जय श्री राम के नारे के साथ मैंने आज तक कभी कोई वीडियो स्टार्ट नहीं किया। इनफैक्ट मेरे जो वीडियोस होते हैं वो generally US education and life in the US से रिलेटेड होते हैं। मैं कभी मूवीज़ रिव्यू नहीं करता, बट एक ऐसी मूवी आई थी थिएटर में जो कि मेरे लिए बहुत पर्सनल थी, क्योंकि वो ramayan के ऊपर बेस्ड थी। और मेरे लिए श्री राम का नाम सिर्फ मेरे लिए नहीं, भारत की संस्कृति में ही श्री राम का नाम ही बहुत इम्पॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल, जब हम लोग ग्रीट करते हैं तो क्या कहते हैं? राम राम जी की, जय राम जी की, जय श्री राम। ठीक है, अगर कोई चल बसता है तो क्या बोलते हैं? राम नाम सत्य है। अगर कुछ उम्मीद करते हैं तो क्या कहते हैं? राम जी की कृपा से, अगर राम जी ने चाहा तो। तो हर चीज़ में श्री राम का नाम बसा हुआ है भारत में। और इनफैक्ट अगर मैं आपको दिखाऊं मेरे खुद के घर में, अभी मैं दिखाता हूं आपको, देखिए वहाँ पे श्री राम का नाम मैंने अपने हॉल में लगा रखा है। ठीक है, जो सबसे लेफ्ट में श्री राम का नाम है वहाँ पर, फिर है श्री राम और हनुमान जी का जो मिलन है उसका पेंटिंग, और फिर श्री राम जो गिलहरी के साथ उनका जो पेंटिंग है वो है। राम का नाम इसलिए बहुत ही बसा हुआ है मुझ में भी। और इनफैक्ट मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने रिसेंटली ही पूरी ramayan पढ़ी है, मैंने पूरी ramayan ख़त्म की है। मैं ऐसे नहीं बोल रहा, ये देखिए, ये जो पूरी ramayan मैंने पढ़ी है, और इसीलिए मुझे ramayan का नॉलेज काफ़ी कुछ ठीक ठाक ही है। अगर मुझे सारे ramayan याद भी नहीं है तो मुझे for the most part in general मुझे ramayan के जो डिटेल्स पता हैं। और क्योंकि जो adipurush वाली जो मूवी आई है, मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस था, even though I should be honest मेरे एक्सपेक्टेशंस लो थे। जब मैंने इसका टीज़र पहले देखा था तब मुझे लगा कि ये शायद उतनी अच्छी खासी मूवी होगी नहीं, शायद बेकार मूवी हो। और मैं होप कर रहा था, लेकिन जब मैं थिएटर में गया आज, मैं रियली होप कर रहा था कि ये मूवी अच्छी निकल जाए प्लीज़। लेकिन जो बेकार की जो एक्सपेक्टेशंस थी ये उसको बहुत ज़्यादा सरपास कर गई। ये इतनी बुरी मूवी बनाई है, इतनी बुरी पिक्चर बनाई है, मैं क्या बताऊं आपको। इस मूवी के जो राइटर्स हैं उन्होंने ramayan की पूरी स्टोरी को जितना मिसफायर कर सके उतना मिसफायर किया। ramayan का बस थोड़ा सा बेसिक प्रीमाइस उन्होंने उठा लिया, वो ये था कि सीता माता का हरण हो जाता है रावण के द्वारा, फिर श्री राम वानर सेना को इकट्ठा करते हैं और फिर लंका जाके सीता माँ को छुड़ाते हैं। बस इसी प्रीमाइस को लेकर उन्होंने पूरी मूवी बना दी। लेकिन हर एक इंसिडेंट, एक छोटी सी छोटी सी बात भी उन्होंने इतनी गलत दिखाई है, मैं क्या बताऊं आपको। उन्होंने ramayan बनाने की कोशिश भी नहीं की, उनके जो मन में आया कुछ भी बना दिया उन लोगों ने, और ये क्लेम करते हैं कि हम लोगों ने ramayan बनाई है। पूरी की पूरी पिक्चर में ramayan के रियल इंसिडेंट्स को इतना ट्विस्ट किया, इतना ट्विस्ट किया कि ये बहुत अन्याय है ramayan के साथ। इस पिक्चर में इतनी सारी गलतियां हैं कि मैं गिना नहीं सकता, लेकिन मैंने कुछ जो टॉप गलतियां जो हैं, जो कि मैंने नोटिस की और जो मुझे याद हैं मूवी देखने के टाइम से, वो मैं आपको गिनाता हूँ। मेरा सबसे बड़ा इशू ये था कि जो श्री राम का जो कैरेक्टर है वो श्री राम जैसा लगता नहीं है।
लक्ष्मण का जो कैरेक्टर है वो थोड़ा बहुत श्री राम जैसा लगता है। सीता माँ जो है वो बिल्कुल भी सीता माँ नहीं लगती। अच्छा, मान लिया कृति सरन अच्छी एक्टर होगी, लेकिन वो किस एंगल से सीता माँ लगती है यार? इन सबको तो छोड़ो, रावण और उनके साइड के जो कैरेक्टर्स हैं वो तो पूरे के पूरे डिजास्टर हैं। रावण और उसकी फैमिली, फॉर एग्जांपल भीषण, मेघनाथ उसका जो बेटा है और कुंभकर्ण, ये लोग कैसे लगते हैं? ऐसा लगता है कि वो लोग साउथ मुंबई के कोई अपस्केल सलून में बाल कटा रहे थे, वहाँ से उनको खींच के स्टूडियो में ले आया गया और मूवी बना दी इनके साथ। जो स्पाइक्ड हेयर है, यहाँ से कट्स जा रहे हैं, और वो जो विभीषण का जो कैरेक्टर है वो पता है कैसा लगता है मुझे? उन्होंने एक ऐसे बंदे को उठा लिया जो कि किसी कॉर्पोरेट जॉब के इंटरव्यू में था, सूट पहन के, उसको वहाँ से ले आके उसके कपड़े चेंज करके मूवी सेट पर डाल दिया। कौन सा एंगल से विभीषण लगता है वो? मेरा बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट यह है कि इस मूवी के राइटर्स ने ramayan पढ़ी ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, जो रावण के जो दस सर हैं, सारे के सारे दस सर एक ही जैसे दिखाए हैं जो कि टीवी शोज़ में भी दिखाए गए थे, लेकिन एक्चुअलिटी में जो ramayan में जो लिखा है, रावण के सारे दस सर अलग-अलग दिखते थे और उनके अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स थे। एक छोटे साइज़ का सर था, एक बड़े साइज़ का सर था, एक बहुत ज़्यादा ईविल था, एक थोड़ा ज़्यादा बोलता था, इस तरह के उसके सारे सर थे। बट एक चीज़ जिसने मुझे इम्प्रेस किया कि जैसा ramayan में डिस्क्रिप्शन की कैसे वो हेड्स पॉप करते हैं, बाहर आते हैं, वो एक्यूरेटली दिखाया गया कि जैसे सैफ अली खान ने जो दिखाया है वो थोड़ा अच्छा दिखाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट मेरा ये है कि ramayan में जब श्री राम और श्री लक्ष्मण जब सीता माँ की खोज में जाते हैं तो उन्हें कोई साधु लोग बताते हैं कि यहाँ पे शबरी माता का आश्रम है, तो आप उस उनके दर्शन करके आइए। यहाँ पे तो ये दिखाया गया कि शबरी माता रात को अंधेरे में जंगल में चलते हुए श्री राम और लक्ष्मण जी के पास आके बैठ जाती हैं और उनको बेर खिला देती हैं। क्या ही है। और मूवी की स्टार्टिंग कैसे हुई यहाँ पर? मूवी की स्टार्टिंग में ये दिखाया गया कि श्री राम अंडर वाटर, पानी के अंदर तालाब के नीचे मेडिटेशन कर रहे हैं और भूत आ जाते हैं, भूत प्रेत, उनके साथ उनका युद्ध चलता है। कहाँ से आ गया इंसिडेंट ramayan का? और फिर जब रावण सीता माँ का हरण करने आता है, वो पुष्पक विमान में नहीं आता, वो एक ड्रैगन के ऊपर बैठ के आता है। वो भी अगली लुकिंग गंदा सा ड्रैगन बना दिया इन लोगों ने। कहाँ लिखा है ramayan में कि वो ड्रैगन पे आता है? अच्छा खासा पुष्पक विमान था जो कि एंड में एक्चुअली दिखाया गया इस मूवी में, जब श्री राम और सीता उसी पुष्पक विमान में बैठ के वापस अयोध्या जाते हैं, तो वो पुष्पक विमान शुरू में क्यों नहीं दिखाया? ड्रैगन कहाँ से आ गया इस मूवी में? और कितने पॉइंट्स देना अच्छा, श्री राम जो वानर सेना लेके गए थे वो वानर सेना थी, गोरिल्ला आर्मी नहीं थी। यहाँ पे गोरिल्लास दिखा दिए गए हैं, ramayan में कहीं गोरिल्ला का जो मेंशन ही नहीं है। और फिर जब श्री राम जो राम सेतु बनाते हैं, जो ब्रिज बनाते हैं, ramayan के अनुसार वो जो ब्रिज बना था वो कैसे बना था? जब श्री राम वरुण देवता की पूजा करते हैं और वो नाराज़ हो जाते हैं, तब वरुण देवता के कहते हैं कि आपकी सेना में नल और नील नाम के दो वानर हैं जिन्होंने जिनको ब्रिज बनाना आता है आप उनसे कहिए कि वो लोग आपके लिए ब्रिज बनाए। और ब्रिज पता है कैसे बनाया गया था? जो पेड़ है उनके ट्रंक्स और उनकी जड़ों के साथ जो ट्विग्स हैं उनको बांध बांध के पुल बनाया गया था। ऐसा इंसिडेंट मुझे तो याद नहीं कि ramayan में जहाँ पे ये लिखा कि पत्थर के ऊपर तैर के वो चले गए थे। वो अगर पत्थर थे भी तो वो ब्रिज का एक पार्ट थे, सिर्फ पत्थरों के ऊपर ब्रिज नहीं बना गया था, वो पूरा प्रॉपर कंस्ट्रक्शन था वो ब्रिज का। ये सारे जो क्रिटिसिज्म्स मैं दे रहा हूँ वो किसी ऑर्डर में नहीं है, लेकिन जैसे जैसे मुझे याद आते जा रहे हैं मैं बताता जा रहा हूँ। अब देखिए, जब सीता माँ का हरण हो गया था तब हुआ ये था कि सीता माँ को हरण करके रावण ले गया था। श्री राम और लक्ष्मण वापस आए उनको ढूंढते हुए, तब उन्हें लगा कि सीता माँ यहाँ पर नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है ramayan में कि रावण सीता माँ को ड्रैगन पे उठा के ले जा रहा है और श्री राम वो देख रहे हैं कि वो देखो मेरी पत्नी को ड्रैगन पे बिठा के कोई ले जा रहा है। और उसमें ये भी दिखा दिया गया कि जो जटायु और रावण का जो बैटल था वो भी श्री राम और लक्ष्मण ने विटनेस किया था, उन्होंने नहीं देखा था ये सब। वो जब सीता माँ को ढूंढने निकले तब उनको रास्ते में जटायु मिले जो कि घायल पड़े थे और अपनी मृत्यु के करीब थे। तब जटायु ने उनको बताया कि वो रावण ले गया है और वो दक्षिण की तरफ गया है। नेक्स्ट पॉइंट, इस मूवी के जो डायलॉग्स हैं वो इतने भद्दे हैं, एक तरह से इतने गंदे डायलॉग्स लिखे हैं कि मैं क्या बताऊं। मैं सबसे ज़्यादा तो तब ऑफेंड हो गया, मुझे बहुत नाराज़गी हुई इस फिल्म में जब सीता माँ का जस्ट हरण करके रावण लेकर आता है तो वो श्री राम के बारे में एक अभद्र शब्द का प्रयोग करता है। आप जो भी करें, रावण भी हो, आप ये नहीं दिखा सकते कि श्री राम के नाम के साथ और या श्री राम के बारे में वो कोई ऐसी अभद्र बात कहे। वो जो बात है मैं इस वीडियो में नहीं कहना चाहता, और ये जो इशू है वो बहुत ही ज़्यादा ऑफेंसिव लगा मुझे। नेक्स्ट पॉइंट, ये सीता माँ कहाँ स्लीवलेस पहन के क्या कपड़े दिखा दिए इनके। यहाँ पे तो स्लीवलेस और फैशन चल रहा है। ऐसा लग रहा था कि ठुमकेश्वरी गाने की शूटिंग से उठा के कृति सनन को यहाँ पे ramayan का रोल करवा दिया। फिर नेक्स्ट पॉइंट, मूवी में ये दिखाया गया कि जो सारे बैटल्स हैं वो रात को हुए हैं। हे भगवान, जो सारे के सारे बैटल्स हुए थे वो दिन में होते थे। जैसे ही सूरज ढल जाता था दोनों आर्मीज रिट्रीट कर जाती थी और अगले दिन सुबह को फिर से बैटल शुरू होता था। यहाँ पे तो पूरा का पूरा बैटल रात को दिखा दिया गया है। And next thing shameful is that Marvel और डीसी मूवीज से बहुत सारे सीन्स कॉपी कर दिए गए हैं। जो एवेंजर्स का जो 2012 का जो फेमस सीन था, सर्कल में सारे सुपर हीरोज खड़े होते हैं, कैमरा जो स्पून होता है नीचे, वो सीन यहाँ से कॉपी कर लिया। और ये जो मेघनाथ है वो कब से फ्लैश बन गया, क्या दिखाया है? वो फ्लैश की तरह स्पीड से आ रहा है, भाग रहा है, कुछ भी कर रहा है, क्या ये सब? वो पूरा योद्धा था, प्रॉपर योद्धा था, वो कोई फ्लैश की तरह भाग भाग के चाकू नहीं मारता था मेघनाथ। नेक्स्ट पॉइंट, ये ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा कि ramayan में एक्चुअली कहीं भी गदा का मेंशन है ही नहीं। हनुमान जी गदा लेके जो दिखाया गया है वो एक्चुअली ramayan में है ही नहीं। जो पूरी वानर सेना है इंक्लूडिंग श्री हनुमान, वो सब पेड़ों को फेंक फेंक के, पत्थर को फेंक फेंक के लड़ते थे। इनफैक्ट ऐसे बहुत सारे जो वध किए हैं हनुमान जी ने युद्ध में, वो अपने हाथों से फिस्ट से मार के किए हैं।
ठीक है, वहाँ पे कोई गदा युद्ध कभी नहीं मेंशन है कहीं पे। नेक्स्ट पॉइंट कि श्री राम जी का और कुंभकर्ण के बीच में पूरा प्रॉपर बैटल हुआ था, युद्ध हुआ था दोनों के बीच में। कुंभकर्ण और हनुमान जी के बीच का जो युद्ध है वो मुझे याद नहीं कि ramayan में है कि नहीं, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल नहीं है ramayan में और हो भी नहीं सकता कि हनुमान जी का और कुंभकर्ण का युद्ध हो रहा हो और हनुमान जी के पीछे से छुपकर श्री राम बाण चलाएं और कुंभकर्ण को मार दें। श्री राम जो हैं वो मर्यादा पुरुषोत्तम हैं। वो क्या दिखा रहे हो आप लोग? कुछ भी जो मन में आया कुछ भी बना के दिखा दिया। ये खिलजी नहीं है, ये श्री राम है। और केवल श्री राम नहीं है, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम है। और इसी केस में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की वाणी में भी मर्यादा होती है। वो ऐसा डायलॉग कभी नहीं बोल सकते कि गाड़ दो उनकी छाती में भगवा ध्वज। जो राइटर के मन में आया कुछ भी बोल दिया ताकि वो सीटियाँ मिल सकें। अगर आप ramayan बना रहे हो तो थोड़ा स्टिक करो ना ramayan की अच्छी सही स्टोरी को। लास्ट पॉइंट, ये जो बहुत पॉपुलर हो गया है गाना, तेरे ही भरोसे हैं हम तेरे ही सहारे, या तू तेरा क्या लगा रखा है। आप जब श्री राम का नाम लेते हैं आप तू ता नहीं कर सकते, आप कहते हैं तू नहीं है आप हैं। ये जो लिरिक्स राइटर के दिमाग में क्या चल रहा था? अरे कभी हरिओम शरण जी के भजन तो सुन लो, तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, राम जी के नाम ने तो पाथर भी तारे, सबका भला मेरे राम जी करें। श्री राम का नाम हमेशा आदर से लिया जाता है। आप मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के बारे में पिक्चर बना रहे हैं और श्री राम के लिए ही आप मर्यादा नहीं दिखा रहे। और बिलीव मी, ये पूरी जो दो ढाई तीन घंटे की जो भी मूवी थी, इसमें मैं शायद चार पांच बार मैं सो गया। एक एक दो मिनट की मैंने नींद निकाली, फिर उठा, फिर मैं कंटिन्यू किया। मैं तो पंद्रह बीस मिनट में ही बोर होना स्टार्ट कर दिया था। बस एक पोर्शन जो था जब वो लोग ब्रिज बना रहे थे और जो ब्रिज क्रॉस कर रहे थे, वो मुझे काफ़ी एक्साइटिंग लगा, उसको बहुत अच्छी तरह से शूट किया गया है। वरना it was overall a very disappointing movie. मैं तो ये भी कहूँगा कि it's a shame that they say that this movie is based on Ramayan. ये ramayan के बारे में पिक्चर नहीं बनाई है, ये लोगों ने हैरी पॉटर बना दिया है, वो भी सेकेंड ग्रेड हैरी पॉटर बनाया है। अगर आपको ramayan के बारे में फिल्म बनानी है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन आप लॉर्ड ऑफ द रिंग्स के जो फ्रेंचाइज है, जिसकी जो तीन मूवीज़ थी, आप उनसे कुछ सीख सकते हैं। अच्छा, अगर तीन मूवीज़ नहीं तो पांच मूवीज़ बना लो, छः मूवीज़ बना लो कंटिन्यूअस स्टोरी के, जैसे कि लॉर्ड ऑफ द रिंग्स थी, और तीन तीन घंटे के मूवीज़ बनाओ और पूरे ramayan को जैसा है वैसा बनाओ। अपना फालतू का इमेजिनेशन और कचरा मत लेकर आओ ramayan में। मैं तो यहाँ तक ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको ramayan की स्टोरी पता है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप किसी बच्चे के साथ हैं आप उसको ये मूवी तो ना ही दिखाएं, क्योंकि उनको लगेगा कि ये मूवी देख के वो श्री राम के बारे में जानते हैं। ठीक है, आपने इस मूवी में दिखाया ही नहीं है कि श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम क्यों कहा जाता है। वो छोटा सा वो जो पास्ट का सीन्स दिखा दिया गया है फ्लैशबैक में, बट इन जनरल जो श्री राम का जो कैरेक्टर है, अगर आप श्री राम का कैरेक्टर समझ जाएंगे ना, अगर आप पूरी ramayan पढ़ेंगे तब आपको श्री राम का नाम लेने में ही बहुत गर्व होगा। ठीक है, तो ओवरऑल मेरा व्यू ये है कि ये मूवी ने बहुत अन्याय किया है ramayan के साथ, लेकिन जो श्री राम है वो श्री राम है, वो आपके राम है, वो मेरे राम है, वो सबके राम है। इस वीडियो को मैं एंड करूँगा विष्णु सहस्त्रनाम के एक छोटे से पोर्शन को तीन बार चैंट करके। हिंदुओं में विष्णु सहस्त्रनाम होता है। अगर आप पूरा विष्णु सहस्त्रनाम नहीं जानते तो कम से कम एक श्री राम का ही नाम ले लीजिए, क्योंकि विष्णु सहस्त्रनाम में भी कहा गया कि श्री राम का नाम लेना ही हजार विष्णु का नाम लेने से इक्वल है। श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यम राम नाम वरानने। जय राम जी की, जय श्री राम।